नमस्कार, आप देख रहे हैं khabar today और मैं हूं आपके साथ आलोक चौहान। चोरी और डकैती, इसके नाम से आम आदमी के पसीने छूटते हैं, लेकिन क्या आपने कभी सुना है चोरी करने आए चोर को कोई चतुराई से बातों में उलझाकर गिरफ्तार करवा दे, वो भी उन चोरों को जो हथियार लिए मौत के सौदागर बने घूमते हैं। ऐसा ही एक मामला यूरोपीय देश Slovaकिया से सामने आया है जो आपको चौंका देगा। दरअसल यहाँ एक पेट्रोल पंप में लूट की कोशिश कर रहे लुटेरे को पकड़वाने के लिए महिला ने उसे एक ऐसा ऑफर दिया जिसे वो मना ही नहीं कर सका। चोर महिला की बातों में आ गया और बाद में पुलिस ने आकर चोर को गिरफ्तार कर लिया। ये घटना ब्रातिस्लावा की बताई जा रही है। दरअसल पेट्रोल पंप में लुटेरा जब चोरी की कोशिश कर रहा था तभी एक 36 वर्षीय महिला ने उसे यौन संबंध बनाने का ऑफर दे दिया। महिला ने इस बात की पूरी कोशिश की कि पुलिस के आने तक लुटेरा भाग न सके। इस बीच पुलिस आई और चोर को गिरफ्तार कर ले गई। लेकिन इस पूरे मामले में ये चौंकाने वाली बात है कि महिला उस पेट्रोल पंप की कर्मी नहीं थी, बल्कि वो डकैती के समय ही कहीं से आ गई। स्थानीय मीडिया के मुताबिक इस घटना की शुरुआत उस समय हुई जब एक शख्स अचानक से पेट्रोल पंप में घुसा और मांग की कि स्टाफ उसे पूरा पैसा दे दे। यही नहीं, लुटेरे ने पैसे लेने से पहले पेट्रोल पंप के कैश काउंटर पर बैठे एक स्टाफ को कई घूंसे मारे। इसके बाद वो बैक ऑफिस में गया जहां दूसरा अधिकारी बैठा हुआ था और वहां तिजोरी खोलने की मांग की। दूसरा अधिकारी जब तक तिजोरी खोल रहा था उसी बीच पहला अधिकारी बाहर चला गया और उसने पुलिस को फोन कर दिया। इसी बीच एक महिला वहां आ गई और लुटेरे के सामने उकसाऊ हरकतें करने लगी। इससे लुटेरा उसकी बातों में आ गया और वह यौन संबंध बनाने की कोशिशें करने लगा। इस बीच पुलिस आई और उसे गिरफ्तार कर ले गई। लुटेरा अब जेल में है और उसके खिलाफ जांच जारी है। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।